हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम 17 जुलाई से 23 जुलाई के बीच में हिस्ट्री, artandculture से रिलेटेड जो भी current affairs न्यूज में रहे हैं उन सभी को डिस्कस करेंगे। न्यूज़ कवर की जाएंगी the Hindu, Indian Express, PIB and other important site से। आप हमारे Telegram channel volcano IAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं। Telegram Channel का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। इसके अलावा वो सारे एस्पायरेंट जो 2023 के लिए UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सभी के लिए हम मेंटरशिप प्रोग्राम लेकर के आए हैं। आप हमारे मेंटरशिप प्रोग्राम के साथ में जुड़ सकते हैं जिससे कि आपकी 2023 की जो जर्नी है वो काफ़ी ईजी हो सके। इसमें क्या किया जाएगा, आप सभी को मेंटोर जो है वो अलॉट किया जाएंगे। मेंटोर जो है वो आपको डेली बेसिस पर टारगेट देंगे और इस डेली बेसिस में ना सिर्फ आपके प्रीलिम्स पर फोकस किया जाएगा बल्कि जो आपके मेंस है उसकी भी इंटीग्रेटेड फॉर्म में आपकी प्रिपरेशन यहाँ पर करवाई जाएगी। टाइम टू टाइम आपके साथ में essay writing, mains answer writing, इन सभी के लिए फोकस किया जाएगा और किसी भी टॉपिक जो भी आपको डेली बेसिस पर टारगेट दिया जाएगा उसको फिर क्वेश्चंस के थ्रू समझने की कोशिश की जाएगी कि किस तरीके से इसमें प्रीलिम्स में क्वेश्चन बनेंगे और किस तरीके से इसमें मेंस में क्वेश्चन बनेंगे। तो इंटीग्रेटेड फॉर्म में यहाँ पर इस मेंटरशिप प्रोग्राम में आपका कंप्लीट सिलेबस जो है वो कंप्लीट कवर किया जाएगा। इसके अलावा टाइम टू टाइम जो है वो जूम मीटिंग के थ्रू हमारे जो मेंटोर हैं वो आपको गाइडेंस प्रोवाइड करने की भी कोशिश करेंगे। तो काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। आप हमारे Telegram Channel पर जा करके इसके जो भी बेसिक फीचर्स हैं उनको और ज़्यादा स्टडी कर सकते हो और अगर ये प्रोग्राम आपको बेनिफिशियल लगता है तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। मिनिमम प्राइस के साथ में, नॉमिनल फ़ी के साथ में हमने इसको स्टार्ट किया है। तो ये जो प्रोग्राम है वो आपके 2023 की जर्नी के लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहने वाला है। तो आज के वीडियो में अगर हम न्यूज़ को स्टार्ट करें तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, यहाँ पर जो इमेज आपको शो हो रही है ये इमेज जो है वो एक पेंटिंग है। नाइनटीन सेंचुरी की ये पेंटिंग है और इसमें थंजावुर जो स्टेट था उस टाइम में, आप सभी को पता है नाइनटीन सेंचुरी में इंडिया के ऊपर ब्रिटिशर्स का रूल था। तो थंजावुर जो स्टेट था उसके रूलर हैं ये सरफोजी और यहाँ पर उनका बेटा है शिवाजी। उसकी ये पेंटिंग है, इसको चुरा लिया गया था और अभी प्रेजेंट टाइम में यूएस का म्यूजियम है वहाँ पर मैसाचुसेट्स में जो म्यूजियम है वहाँ पर ये पेंटिंग देखने को मिली है। तो थंजावुर स्टेट से जो भी हिस्ट्री है वो हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाती है। यहाँ पर अगर हम थंजावुर स्टेट की बात करें तो थंजावुर स्टेट के रूलर थे जो सरफोजी। सरफोजी को ब्रिटिशर्स ने हेल्प की थी यहाँ का राजा बनने में और सरफोजी के जो स्टेप ब्रदर थे अमर सिंह, अमर सिंह को यहाँ पर हटाया गया था और ब्रिटिशर्स ने सपोर्ट किया था और फिर सरफोजी को यहाँ पर राजा बना दिया था। उसके बाद में सरफोजी की डेथ हो जाती है 1832 में। उसके बाद में उनका एकमात्र बेटा होता है शिवाजी, जो इस पेंटिंग में है वो यहाँ का रूलर बन जाता है। 1855 में ये जो शिवाजी है उनकी भी डेथ हो जाती है।
अब ये जो है, ये जो शिवाजी जो थे, इनके बाद में कोई भी मेल सक्सेसर नहीं था यहाँ पर थंजूर स्टेट में। तो आप सभी को पता है उस टाइम में हमारे इंडिया के गवर्नर जनरल थे लॉर्ड डलहौजी। और लॉर्ड डलहौजी जो है वो एनेक्सेशन पॉलिसी के तहत एक पॉलिसी लेकर के आए थे, doctrine of lapse. Doctrine of lapse में ये होता था कि कोई भी स्टेट अगर उसका राजा के डेथ होने के बाद में उसका कोई मेल सक्सेसर नहीं है तो यहाँ पर वो जो स्टेट है इनडायरेक्टली ब्रिटिशर्स के अंडर आ जाएगा। और इसके तहत ब्रिटिशर्स ने बहुत सारे स्टेट को अपने अंडर किया था। जैसे कि अगर हम बात करें तो सतारा को 1848 में, उसके बाद में जेत-, जैतपुर को 1849 में, संबलपुर को 1849 में, इसके अलावा उदयपुर जो है उसको 1852 में, झांसी जो है 1853 में। ये कुछ इंपॉर्टेंट स्टेट हैं जिनको इस डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स के थ्रू ही अपने अंडर एनेक्स करने की कोशिश की थी ब्रिटिशर्स ने। और 1857 का जो रिवोल्ट हुआ, उस रिवोल्ट में ये जो, अ, रिवोल्ट के, देखो जब भी कोई रिवोल्ट होता है तो उसके कुछ बेसिक फीचर होते हैं और उन बेसिक प्रोविजन में से एक ये भी था डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स। इसकी वजह से भी जो भी कुछ स्टेट के जो भी यहाँ पर एम्परर थे जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था, जैसे कि झांसी से रानी लक्ष्मीबाई जिन्होंने पार्टिसिपेट किया, उसका मेजर रीजन यही था कि इस डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स के थ्रू जिस तरीके से ब्रिटिशर्स ने स्टेट्स को अपने अंडर करने की एनेक्सिंग जो पॉलिसी अपनाई थी उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा अपोज देखा गया था। ओके, तो ये हमने नाइनटीन सेंचुरी के जो रूलर रहे उनसे रिलेटेड बेसिक फैक्ट्स को देख डिस्कस किया और उस टाइम में किस तरीके की पॉलिसीज थी ब्रिटिशर्स की उन सभी को भी हमने डिस्कस किया। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है और ये आर्टिकल है केरला स्टेट को लेकर के। केरला स्टेट में थिसूर एक सिटी है और थिसूर सिटी में वाडा कुंथन, वाडा कुंधन एक टेम्पल है। ये जो वाडा कुंथन जो टेम्पल है, ऐसा बोलते हैं कि साउथ इंडिया में जो भी ओल्डेस्ट शिवा टेम्पल हैं उनमें से ये एक है, एक है। हर साल यहाँ पर एक एनुअल ट्रेडिशन होती है और इस एनुअल ट्रेडिशन का नेम है अनायोटू फेस्टिवल। इस अनायोटू फेस्टिवल में क्या होता है कि यहाँ पर बिना सजाए हुए हाथी जो हैं इस मंदिर में लाए जाते हैं। यहाँ पर इनको ओपनली इस जगह पर रखा जाता है। बहुत सारी संख्या में लोग आते हैं और इनको यहाँ पर फीडिंग करवाते हैं, मतलब यहाँ को इनको खाना वाना खिलाते हैं। लोग ये मानते हैं कि यहाँ पर भगवान गणेश को, गॉड गणेश को वो एक तरीके से उनको खुश करने की कोशिश करते हैं और फिर गॉड गणेश जो है उनकी सारी जो भी इच्छाएं हैं, विशेष जो हैं उनको कंप्लीट करेंगे। तो ये तो लोगों की ट्रेडिशन है, लेकिन इसके पीछे हिस्ट्री जो है वो काफ़ी अलग है। हिस्ट्री ये है कि 1982 के टाइम में दिल्ली में एशियन गेम्स हुए थे और उन एशियन गेम्स में पार्टिसिपेट करने के लिए वहाँ पर शुरुआत में जब भी कोई एशियन गेम्स, ओलंपिक ये होता है तो वहाँ पर एक तरीके की ए, कम, अ, जो भी कंट्री वहाँ पर होस्ट करता है, जैसे इंडिया ने होस्ट किया 1982 में एशियन गेम्स, तो हमारा जो कल्चर, हमारा जो ट्रेडिशन है वो वहाँ पर दिखाने की कोशिश की जाती है। तो उस टाइम केरला का एक हाथी था, एलिफेंट था पूरब, वो इसमें सिलेक्ट होता है कि यहाँ पर जो भी हमारी झांकी निकलेगी ना हमारी कंट्री के ट्रेडिशन को लेकर के, उस सब में आपको पार्टिसिपेट करवाना है और इस हाथी को, इस एलिफेंट को यहाँ पर सिलेक्ट किया गया। अब इसके बाद में क्या होता है कि जो यहाँ पर जो गवर्नमेंट है वो कोशिश करती है कि रेलवे के थ्रू जो है इस एलिफेंट को वहाँ पर पहुँचाया जाए और पहुँचाने के बाद में उसमें पार्टिसिपेट करवाया जाए। अब यहाँ पर जो ये जो प्रोसीजर है इसमें जो भी डॉक्टर्स हैं वो सभी का एक, एक तरीके से ग्रुप बनता है और ये प्रोसीजर जो है कंप्लीट किया जाता है। अब उस प्रोसीजर के बाद में ये गेम्स कंप्लीट होने के बाद में ये जो हाथी है वापस जब केरला में इनको लाया जाता है तो ऐसा बोलते हैं कि एक लंबी जर्नी के बाद में वो काफ़ी ज़्यादा थक जाते हैं, तो इसलिए इस ट्रेडिशन को ओपन किया गया था कि जो भी हाथी हैं उनको खुले में रखा जाए ताकि लोग यहाँ पर आएँ और उनको यहाँ पर जो भी खाना वाना है वो दे सकें। इस तरीके से ये जो फेस्टिवल है वो स्टार्ट हुआ था। ऐसे इसके बारे में हिस्ट्री है। ओके, और अभी प्रेजेंट टाइम में इस टेम्पल में जो है वो रेगुलर इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जा रहा है। ओके, तो ये अनायोटू फेस्टिवल जो है इससे रिलेटेड बेसिक फैक्ट्स हो गए। डायरेक्टली पूछ लेंगे कि अनायोटू फेस्टिवल जो है वो किस, किस स्टेट से रिलेटेड है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है और ये आर्टिकल जो रिलेटेड है वो बीजापुर वाला जो एरिया था जो कर्नाटका में लोकेटेड है, यहाँ पर Bijapur sultan of the Adil Shahi dynasty, यहाँ पर आदिल शाही डायनेस्टी जो है उन्होंने रूल किया था। आदिल शाही डायनेस्टी ने 1490 से 1686 के बीच में, और इसी टाइम में एक रूलर यहाँ पर होते हैं इब्राहिम आदिल शाह सेकंड। इनका रूलिंग टाइम होता है 1571 से 1627 के बीच में। ये जो रूलर जो थे बीजापुर के, बीजापुर के जो सुल्तान हुए जहाँ पर आदिल शाही डायनेस्टी ने रूल किया, तो ये न्यूज़ में रहे प्रेजेंट टाइम में। अब इनके बारे में अगर हम डिस्कस करें तो ये काफ़ी अच्छे पोइट थे, काफ़ी अच्छे म्यूजिशियन थे और काफ़ी अच्छे पेंटर थे। ये जो आदिल, अ, इब्राहिम आदिल शाह सेकंड जो थे वो सुन्नी इस्लाम सेक्ट से बिलोंग करते थे, लेकिन ऐसा बोलते हैं कि काफ़ी ब्रॉड माइंड पर्सन थे, मतलब रिलीजियस बेसिस पर इन्होंने अपने आप को एक तरीके से बांध नहीं रखा था, काफ़ी ब्रॉड माइंड ह्यूमन थे और इन्होंने रिलीजियस व्यूज़ और प्रैक्टिसेस जो भी फॉलो की जाती हैं अदर रिलीजन में उन सभी को एक तरीके से अडोप्ट करने की कोशिश की थी। ओके, यहाँ पर अगर हम बात करें तो उन्होंने हिंदू जो डाइटीज़ हैं जिसमें सरस्वती, गणपति, इसके अलावा सूफी संत सैयद मोहम्मद गीसू दराज जो हैं, इन सभी को उन्होंने एक तरीके से फॉलो करने की कोशिश की थी। यहाँ पर अगर इनसे रिलेटेड अदर फैक्ट्स की बात करें तो इन्होंने बीजापुर के पास में अपनी एक नई कैपिटल एस्टेब्लिश करने की कोशिश की, उसकी फाउंडेशन रखी और कैपिटल का नेम इन्होंने रख, रखा था नवरसपुर। ओके, हमारी जो, अ, हिंदू, हिंदू जो हमारी एस्थेटिक कॉन्सेप्ट है, Indian aesthetic concept of रस जो है, मतलब रस जो है जिसको इंडियन एस्थेटिक कॉन्सेप्ट के रूप में माना जाता है कि जब भी आप किसी कल्चर को फॉलो कर रहे हो तो उसमें जो फीलिंग्स जो होती है, जिसको आप मतलब सिर्फ बता सकते हो, जिसको आप फील कर सकते हो, आपका माइंड ऑफ स्टेट क्या है उस टाइम में, जैसे आप डांस कर रहे हो उसको आप फील के साथ में, आपका माइंड उसके साथ में परफॉर्म कर रहा है, तो वह एक तरीके का रस है, एक एसेंस है। मतलब कोई भी ट्रेडिशन में जो एसेंस है उसके ऊपर इंडियन जो है वो कॉन्सेप्ट जो है वो बिलोंग करता है। तो इसको इन्होंने फॉलो करने की कोशिश की और इसी के बेसिस पर उन्होंने कोइन भी चलाया था जिसका नाम है नुन ई नोरस। ओके, इसके अलावा उन्होंने एक बुक लिखी थी और ये जो बुक थी इसमें उन्होंने 59 सॉन्ग लिखे, इसके अलावा सेवन, 17 कपलेट्स भी लिखे थे और इस बुक का जो नेम था वो था किताब ए नोरस। इस बुक को नोरस नामा के नाम से भी जानते हैं। तो ये कुछ बेसिक फैक्ट्स हैं इन रूलर से रिलेटेड जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि इन्होंने जो रिलीजियस बेसिस पर जो है वो एक तरीके से कोलेब्रेशन करने की यहाँ पर कोशिश की थी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इस आर्टिकल में आपको यहाँ पर एक टेम्पल की जो इमेज है वो शो हो रही होगी। अभी प्रेजेंट टाइम में ये जो टेम्पल है ये थर्टीन सेंचुरी का, थर्टीन सेंचुरी का केशव टेम्पल है, जिसको पोइट्री, पोइट्री इन स्टोन के नाम से भी जानते हैं। ओके, थर्टीन सेंचुरी का केशव टेम्पल है जिसको पोइट्री इन स्टोन के नाम से भी जानते हैं। अभी यहाँ पर यूनेस्को की जो टीम है वो विजिट करेगी ताकि इस साइट को वो लेकर के व्यू कर सके और इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में डेजिग्नेशन इसको दे सके। अब यहाँ पर इस टेम्पल से रिलेटेड अगर हम बेसिक फैक्ट्स देखें तो यहाँ पर ये जो जगह है वो कर्नाटका की जगह है, कावेरी रिवर के किनारे इस मंदिर को बनाया गया। होयसाला डायनेस्टी जो है उन्होंने यहाँ पर टेंथ से फोर्टीन सेंचुरी के बीच में रूल किया और होयसाला डायनेस्टी ने इस मंदिर को बनाया था। होयसाला डायनेस्टी जो है उन्होंने अपने कल्चर को इस तरीके से डेवलप किया कि उन्होंने वेसर जो स्टाइल है, इसके अलावा द्रविड़ जो स्टाइल है आर्किटेक्चर में, उन दोनों का कंबाइंड फॉर्म लेकर के उन्होंने होयसाला आर्किटेक्चर जो है वो डेवलप किया था और उसी के बेसिस पर इस टेम्पल को उन्होंने बनाया था। टेम्पल में कुछ बेसिक फीचर हैं जो होयसाला आर्किटेक्चर को बिलोंग करते हैं, जैसे कि यहाँ पर जो सबसे पहले जो प्लेटफॉर्म जो बनाया गया है जिसके ऊपर मंदिर का टेम्पल का कंस्ट्रक्शन किया गया वो स्टार शेप में है। ओके, यहाँ पर पॉलिश्ड पिलर होते हैं जिनके ऊपर बहुत सारी डिजाइन जो है, वैरायटी ऑफ डिजाइन जो है वो यहाँ पर देखने को मिलती हैं। जो शिखर होता है यहाँ का वो पिरामिडिकल शेप में होता है और इसके अलावा most of their temples are in Bhumij style. इसके अलावा मिनिएचर शिखर, शिखर जो है इस स्टाइल में, मतलब टेम्पल की जो आउटर वॉल होती है वहाँ पर मिनिएचर शिखर देखने को मिलते हैं। ओके, तो ये होयसाला जो भी आर्किटेक्चर है उसके बेसिक फैक्ट्स हैं जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट हो जाते हैं।
नेक्स्ट यहाँ पर है हमारे प्रेसिडेंट बनी है अभी फिफ्टींथ नंबर की प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू। ये जो द्रौपदी मुर्मू जो है वो ट्राइबल कम्युनिटी से बिलोंग करती है और ट्राइबल कम्युनिटी भी अब में भी अगर हम देखें तो संथाल कम्युनिटी से बिलोंग करती हैं। यहाँ पर अगर इनसे रिलेटेड कुछ बेसिक फैक्ट्स को अगर हम डिस्कस करें तो देखो जो संथाल कम्युनिटी है वो हमारे इंडिया में third third largest scheduled tribe है। थर्ड नंबर पर आती है संथाल कम्युनिटी और पहले नंबर पर गोंड और दूसरे नंबर पर आता है भील। इनके बाद में थर्ड नंबर पर आती है संथाल कम्युनिटी और इससे बिलोंग करती है जो हमारी प्रेजेंट टाइम में जो प्रेसिडेंट बनी है। ओके, यहाँ पर अगर हम संथाल कम्युनिटी और संथाल लैंग्वेज से रिलेटेड अदर फैक्ट्स को अगर हम देखें तो आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू जो संथाली लैंग्वेज है जिसके साथ में बोडो, डोंगरी और मैथल मैथिली जो है उसको भी इंसर्ट किया गया था हमारी एट शेड्यूल में, तो वो कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट था ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। जो संथाली जो लैंग्वेज है उसकी स्क्रिप्ट है ओलचिकी और ओलचिकी स्क्रिप्ट में प्रेजेंट टाइम में हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको भी यहाँ पर ट्रांसलेट करने की कोशिश की गई है। इससे क्या होगा कि ट्राइबल कम्युनिटी जो है इजीली हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को रीड कर पाएगी, उनको लेकर के जो भी राइट्स हैं उन सभी को लेकर के अवेयरनेस जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा उनमें क्रिएट होगी। सीधी और सिंपल बात यह है, ये चीज़ें हमें दिखाती हैं कि हमारे कंट्री में इंटीग्रेटेड फॉर्म में जो भी हमारी कंट्री का पार्ट है उन सभी में ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए हमारी कंट्री जो है वो काम कर पा रही है। ओके, तो यहाँ पर संथाल कम्युनिटी से रिलेटेड बेसिक फैक्ट्स हमने डिस्कस कर लिए। अब हमारी प्रेसिडेंट जो इलेक्ट हुई हैं उनके बारे में अगर हम डिस्कस करें तो ये हमारे इंडिया की फर्स्ट प्रेसिडेंट ऐसी हैं जिनका इंडिपेंडेंस के बाद में जन्म हुआ है। इसके अलावा वो सेकंड वीमेन प्रेसिडेंट है। इससे पहला फर्स्ट नंबर पर जो वीमेन बनी थी वो थी Pratibha Patil. First tribal tribal community से बिलोंग करने वाली फर्स्ट प्रेसिडेंट वो बनी है। तो ये कुछ बेसिक फैक्ट्स हो गए। इसके अलावा वो सबसे यंगेस्ट प्रेसिडेंट भी हैं अब तक की। ओके, तो ये कुछ बेसिक फैक्ट्स हैं, ये आपको ध्यान में होने चाहिए। तो ये आज का हमारा history art and culture का जो भी डिस्कशन था, जो भी इस वीक में जो current affairs में न्यूज़ में रही, उन सभी को हमने स्टैटिक के साथ में रिलेट करके स्टडी करने की कोशिश करनी है। अगर ये इनिशिएटिव आपको अच्छा लगा है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके इस इनिशिएटिव को सपोर्ट करने के लिए बोल सकते हो कि हाँ हम इसको रेगुलर कर सकते हैं। Okay, thank you.